दोस्तों आज हमारे बीच गीट कार गजल कार तुलीक डॉक्टर तुलीका सेट जी उपस्तित हैं और अब नेके शेत्रे में भी इनका काफी बोल बाला है दो तीन सीरियल में काम कर चुकी हैं मा पिक्चर में आ रही हैं दो तीन पिक्चरों को साइन कर चुकी हैं स्क्रिप्ट लिख रही हैं बहुत से कारे करती रहती हैं आज हम इनका साक्षात कर लेना चाहते हैं तुलीका जी आपका बहुत बहुत अभी नंदन ने बहुत बहु पुश्पा जी मन में है कि आकाल के बड़ी तरास्थी का विशे है तब कहना चाहती हूँ मन में है कि आकाल के कौन सका है भाप देख धरा की तरास्थी हिदय उठा है काम बहुत चिंतनीय विशह है कि देश की शुरक्षा के देश के सिपाही जिस तरह से उनकी इस सिती है बहुत दैनी है हम लोग के सोचने का विशह है कि किस तरह से उनके परिवारों की और उनके घर को भावनात्मक प्रूप से समाला जाए किया जाए हम लोग आगे आएं और उनके लिए उनको भावनात्मक सहारा बहुत जरूरी है देश के अंदरूरी और चुकि आप गजलकार हैं और बहुत अच्छी बहुत सुन्दर गजल लिखती हैं तो गजल की यात्रा किस परकार शुरूई उसे कैसे याद करना चाहिए पुश्पा जी मेरा परिचे बच्पन सही नत्यकला साहित तीनों से है मेरे बाबा जो की बहुत अच्छी साहितिकार तो नहीं कह सकती पर साहितिकरपती उनका बहुत लगाओ था तो बच्पन सही हम लोगों का मेरा जीवन गीत गजलों की छाओं में पला है और हम लोग शुरू से वो आयोजक मंडल में हुआ करते थे बड़े-बड़े कभी समेलनों मौशायरों कायोजन किया करते थे और बड़े-गुलाम अली सहाब, जग्दी सिंग और तमाम शकिल सहाब ना जाने कितने शायरों की गीत गजले हम लोग सुना करते थे तो उसी वातवरंड में तो ये रूख के अंदर गीत गजल पल रहे हैं जी वो बाबा के साथ बहुत जादा रही हूँ पाँच बज़े सुबे तक हम लोग नीरज जी को सुना करते थे तो बच्पन से ये चीज़े देखी हैं तो गजल की तरफ बाबा का बहुत जादा था वो गाया करते थे गजल, बहुत खुबसूरत गजल गाया करते थे तो वो उनी सब चीज़ों की वज़े से बीम में स्कूल में स्कूल में लिखने नटिकला सहित तीनों से ही मैंने आपको परिवारिक इस्थितियां और परिवारिक जिम्मेदारियों की वज़े से बीच में कहीं रुकावाट आ गई थी वो महिलाओं के साथ हमेशा हुआ करता है जैसा की परंतु अब मुझे भरपूर समय मिल रहा है परिवार का सहयोग मिल रहा है और छेतर भी मिल रहे हैं कुछ लोगों का सहयोग प्लेटफॉर्म्स मिल रहे हैं तो इन दिनों में मुझे स्क्रिप राइटिंग लिख रही हूँ कुछ मैंने एड फिल्म लिखा अभी नहीं के छ सारी चीज़ां सीखने को मिल रहे हैं मुझे बहुत कुछ करने का अवसर मिल रहा है यह सबकी दुआएं हैं और मेरे पूरवजू मेरे बाबा का आशिरवाद है तो आप आगे ट्रू मीडिया के माध्यम से लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगी गजल के शेतर में अभ हर चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं आगे बढ़ा रहे हैं नए नए साहतेकारों को और पुराने साहतेकारों को जोड़ कर बहुत बड़ा काम कर रहे हैं उनके लिए यह बहुत बड़ी बात है हम लोगों के लिए और सबको जो किसी ने नहीं किया वो ट्रू मीडिया सच मु लिका जी ने कितने शेत्रों को अपने हाथ में पकड़ा हुए और साथ में लोगों की भी उसी तरह आगे बढ़ने का संदेश दे रही हैं साथ में टू मीडिया को भी उन्होंने बहुत-बहुत बढ़ाई दिये और काहा कि टू मीडिया जिस प्रकार सभी शेत्रों को लेके तर निमाद